जैश्री राम दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं भगवान राम जी के लिए भोग बेशन के लड़ू भगवान राम जी को यह भोग बहुत ही पसंद है इसलिए आज हम यह लड़ू बनाकर यहां पर त्यार करने वाले हैं लड़ू बनाने के लिए मैंने यहां पर एक कफ बारिक वाली सूजी ली है साथ ही मैंने यहां पर लिया है बेशन और इसी तरह यहां पर हमने एक कफ भूरा लिया है या फिर इसे तगार भी कहते हैं अगर आपके पास भूरा ना हो तो आप चीनी को भी मिक्सी में पीश कर इससे भी लड़ू बना सकते हैं और यहां पर मैंने आधा कप घी लिया है साथ ही यहां पर मैंने कुछ बारिक कटे हुए ड्राइफूट्स लिये हैं इसकी कौंटिटी आप अपने अकॉडिंग कम जादा ले सकते हैं अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे और इसमें दो चम्मच घी डाल देंगे घी जब अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हम सूजी को भी डाल देंगे और इसे धीमी आज पर भून लेंगे इसे भूनने में हमें 6-7 मिनट का टाइम लगेगा और गैस का फ्लेम हमें low to medium ही रखना है सूजी और बेशन को हम अलग-अलग भूनेंगे क्योंकि सूजी जो है बहुत जल्दी भून जाती है और बेशन को पकने में टाइम लगता है इसलिए हम अलग-अलग ही दोनों को भूनेंगे देख सकते हैं सूजी का कलर जो है चेंज होने लग गया है तो अब इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे तो यहाँ पर मैंने चार चमच घी डाल दिया है गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है और अब हम इसमें बेशन डाल देंगे सुरू सुरू में क्या होता है घी हमें कम लगता है और हम ज़्यादा डाल देते हैं जब बाद में बेशन सिक जाता है तो वह घी छोड़ देता है और फिर हम थोड़ा थोड़ा घी डालके बीच में भूनते रहेंगे इसे हम कंटिनिसली चलाते हुए भूनते रहेंगे इसमें थोड़ा महनत लगता है लेकिन लड़ो जो है बहुती स्वाधिस्ट और बहुती टेस्टी बनके तयार होता है अब देख सकते हैं बेशन का जो कलर है देर लेकिन उससे पहले आप मिक्सी में पीस लेजिए बारिक सुझी से क्या होता है लड़ो जो होते हैं बहुती टेस्टी बनके तयार होते हैं अब यह देखिए कितने अच्छे से हमारा बेशन जो है भूनके तयार हो गया है इसका कलर भी बहुती सुनहरा आया है अब इसी स् जर्ण से 2-3 मिनट के लिए भूल लेंगे अब हम इसमें वह भूना हुआ सूजी दो कर देंगे और इससे लगातार चलाते हीए अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब हमारा सूजी अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम गैस का फलेम झो है बंत कर देंगे और इसे एक प्लेट में या ठाले में ट्रांस्फर कर लेंगे, और इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे, ये लड्डू मैं राम मंदिर बनने की खुशी में बना रही हूं, सब लोग अपने अपने तरीकों से खुशी बना रहे हैं, कोई कुछ बना रहा है, कोई भगवान जी के लिए लड़ू बना रहे हैं तो कोई आप उसन भेज रहे हैं मैं यहाँ पे बहुत ही खुश हूँ तो मैं यहाँ पे लड़ू बना रही हूँ आप भी कुछ न कुछ तयारी कर रहे होंगे अब हमारा बेशन जो है अच्छे से ठंडा हो चुका है अब इसमें हम डाल देंगे भूरा और साथ ही डालेंगे एक छोटी चमच इलाइची पावडर इलाइची पावडर डालने से लड़ू का टेस्ट और खुश्बू दोनों ही बहुत ही बढ़िया आते हैं अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ध्यानाय फैंस भूरा हमें तभी अड़ करना है जब हमारा बेशन जो है अच्छे से ठंडा हो जाएगा नहीं तो वर्ला क्या होगा गरम में ही अगर हम भूरा को अड़ करेंगे तो जो बेशन का मिक्सर है वो पिघलने लगता है और लड़ू जो है अच्छे नहीं बनते हैं अब हातों की सहायता से गोल गोल करते हुए सारे लड़ू को हम तयार कर लेंगे अब मैं इसके उपर से इस तरीके से पिस्ता लगा रहे हुए जिससे हमारे लड़ू जो है देखने में अच्छे लगे अगर आपको घी कम लगे या फिर आपके लड़ू जो है बन नहीं रहे तो आप इसमें घी एड़ कर सकते हैं अगर आप इस तरीके से लड़ू बनाएंगे तो आपके लड़ू बिल्कुल परफेक्ट बनके तयार होंगे एक ही वार में आप लड़ू बना लेंगे और ये लड़ू बहुत ही टेस्टी बनके भी तयार होगा इसी तरीके से मैंने सारो लड़ों को बना के तयार कर लिया है आज की recipe दोस्तों आपको कैसी लगी आप comment box में जरूर बताईएगा और वीडियो को like, share and subscribe कीजिए ताकि मेरी जो आने वाले वीडियो है आप तक पहुंच सके तो आज बाई बाई नहीं, जै श्री राम